दोस्तों आज के इस वीडियो में जो अविराम ग्रामीण विकास स्वयं सेवी संस्थान जो लोहरदगा डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत यहाँ पे जो झारखंड में पड़ती है, इसके द्वारा यहाँ पे जो एक रिक्वायरमेंट की नोटिस यहाँ पे आज के न्यूज़पेपर में यहाँ पे जो है प्रकाशित की गई है। तो चलिए क्या है खबर, पूरी डिटेल्स यहाँ पे इस वीडियो में देख लेते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को भी क्लिक करके ऑल पे प्रेस करना है, जिससे कि जो भी इस प्रकार की जॉब की इन्फॉर्मेशन आएगी तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो आज की न्यूज़पेपर में प्रकाशित की गई है अविराम ग्रामीण विकास स्वयं सेवी संस्थान कॉलेज ऑफ पारामेडिकल के द्वारा यहाँ पे जो है अर्जेंट स्टाफ के रिक्वायरमेंट के लिए यहाँ पे न्यूज़ प्रकाशित की गई है। ठीक है, जो अर्जेंट स्टाफ की यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, जिसमें कि जो पोस्ट नेम आपको यहाँ पे दी गई है प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल या फिर कोऑर्डिनेटर एंड फैकल्टी, इन सभी की पोस्ट के लिए यहाँ पे जो है रिक्वायरमेंट की विज्ञापन जो है आज की न्यूज़पेपर में यहाँ पे दी गई है। टोटल यहाँ पे देख पा रहे हो कि जो पोस्ट आपका निकाली गई है, प्रिंसिपल के लिए यहाँ पे एक पोस्ट है, वाइस प्रिंसिपल कोर्स के लिए भी एक पोस्ट है, कोऑर्डिनेटर की पोस्ट के लिए यहाँ पे जो है एक सीट है, फैकल्टी के लिए यहाँ पे जो 2 सीट है एंड अगेन फैकल्टी के लिए यहाँ पे जो है 3 सीटें हैं। जो आपकी क्वालिफिकेशंस डिग्री यहाँ पे ली जा रही है, तो अगर आप प्रिंसिपल के लिए अप्लाई करते हैं तो उनको यहाँ पे जो है MBBS की डिग्री यहाँ पे ली जा रही है। वहीं पे अगर आप वाइस प्रिंसिपल कोर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो इसमें जो है BDS की डिग्री यहाँ पे जो है ली जा रही है एंड कोऑर्डिनेटर पोस्ट के लिए भी यहाँ पे जो है BDS की डिग्री यहाँ पे ली जा रही है। फैकल्टी के लिए जो आपकी यहाँ पे क्वालिफिकेशंस डिग्री यहाँ पे ली जा रही है, MLT की यहाँ पे जो है डिग्री ली जा रही है फैकल्टी के लिए एंड जो अनदर फैकल्टी की यहाँ पे पोस्ट है इसमें OT की डिग्री आपको यहाँ पे ली जा रही है। जो एक्सपीरियंस यहाँ आपको ली जा रही है तो प्रिंसिपल के लिए जो है 10 ईयर्स की एक्सपीरियंस रखी गई है, वाइस प्रिंसिपल कोर्स के लिए 5 ईयर्स की, वहीं पे कोऑर्डिनेटर पोस्ट के लिए यहाँ पे जो है 3 ईयर्स की आपको एक्सपीरियंस यहाँ पे ली जा रही है एंड जो फैकल्टी आपका यहाँ पे फैकल्टी पोस्ट है इसमें जो है 1-1 ईयर्स की जो है आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस ली जा रही है। तो आप इस फॉर्म को आवेदन कैसे कर पाएंगे, तो आवेदन जो है आपका जो भी आपका रिज्यूम होगा, जो CV होगा, उसको जो है आपको रिज्यूम के साथ जो डॉक्यूमेंट्स होंगे उन सभी को जो यहाँ पे ईमेल आईडी दी गई है इस ईमेल आईडी में जो है आपको सेंड करनी होगी। ठीक है, या फिर इसका जो मोबाइल नंबर दी गई है, अगर आप इसका विस्तृत जानकारी लेना चाहते हैं तो आप इसे कॉन्टेक्ट करके जो है आप इसका कॉल करके विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। तो जितने भी आपके रिज्यूम डॉक्यूमेंट्स हैं उन सभी को रिज्यूम को जो है इस ईमेल आईडी में जो है आपको भेज करके जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो विद इन 5 डेज से पहले जो है आपको यहाँ पे सेंड करनी होगी। तो ये जो न्यूज़पेपर है यहाँ पे आज यहाँ पे प्रकाशित की गई है ये जो रिक्वायरमेंट, इससे विद इन 5 डेज तक जो है आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो आप जो है जो ईमेल आईडी दी गई है इसमें सेंड करके जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। विद इन 5 डेज जो है आपको यहाँ पे टाइम दी जा रही है अप्लाई करने के लिए। ओके।